Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome to the channel. तो कैसे आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। आज करने वाले हैं Class 11th Physics का एक most important chapter motion in a straight line, उसका सेकंड पार्ट करेंगे और मोस्टली टॉपिक्स जो है आज के पार्ट के अंदर ही खत्म हो जाएंगे बेटा जी। कल एक फर्स्ट पार्ट करवाया था इसका, जिसमें हमने बेसिक किया था, डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, स्पीड, वेलोसिटी, इन सब चीजों को समझा था। और आज समझेंगे एक्सेलरेशन क्या होता है, उसकी टाइप्स क्या होती हैं, इक्वेशंस देखेंगे हम यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए, साथ में ग्राफ्स देखेंगे और लगभग लगभग ये चैप्टर आज के पार्ट्स में ही खत्म हो जाएगा। तो आज इसको निपटा देते हैं और बहुत अच्छे तरीके से इसको पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट पार्ट जो है ऑलरेडी अपलोडेड है चैनल के ऊपर, जिसने नहीं देखा है वो एक बार से जरूर से देख लेना बेटा जी, ठीक है। इसके अलावा बेटा जी हमारी जो क्लासेस है वो Embibe प्लेटफॉर्म पे भी चलती हैं, जैसे इस यूट्यूब चैनल पे चलती है वैसे ही Embibe प्लेटफॉर्म पे चलती है। ऐप पे भी हमारी क्लासेस चलती हैं जिसमें आप लोगों को पेड कोर्सेज मिलते हैं। अब ये पेड कोर्सेज का नाम सुनते ही तुम तुम्हें लगेगा कि यार पता नहीं कितनी मोटी फीस होगी। फी बहुत ही कम है, पिज्जा के प्राइस में आप लोगों को फी मिलती है। बट फी बताने से पहले मैं आप लोगों को कुछ फीचर्स हैं, मींस बहुत फीचर्स हैं, वो मैं आप लोगों को बता दूं। एक सिंगल Subscription आप लोगों को चाहिए बेटा जी अनलिमिटेड अचीवमेंट के लिए। सर इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है बेटा जी अगर आप Class 11th के लिए Subscription ले रहे हैं और सोच रहे हैं कि मुझे तो यार जेई या फिर NEET की प्रिपरेशन भी साथ के साथ करनी थी, तो उसके लिए आप लोगों को Subscription अलग से लेना पड़ेगा दूसरे कहीं प्लेटफॉर्म पे। लेकिन हमारे यहाँ सिर्फ एक अगर आप कैटेगरी में Subscription ले रहे हो तो आप किसी भी कैटेगरी में जा सकते हो बेटा जी, ठीक है। और साथ में 3 दिन का अनलिमिटेड ट्रायल मिलता है Embibe की जितनी भी ऐप्स हैं और जितने भी लर्निंग गोल्स हैं। इसके अलावा बेटा जी क्या क्या फीचर्स हैं वो आप लोगों को बता दूं मैं। 70,000 से ज़्यादा वीडियो लेसन्स आपको मिलते हैं, 2,000 से ज़्यादा बुक्स हैं जिनको आप Access कर पाते हो अगर आप कोई भी कोर्स को एनरोल करते हो, मींस Embibe Simple को Subscribe करते हो। डाउट सोल्व किए जाते हैं एआई के थ्रू, लाइव क्लासेस चलती हैं डेली, अचीव जर्नी के थ्रू आप अपने बैकलॉग्स को कवर कर सकते हो। और ये सिंगल Subscription अनलिमिटेड एग्जाम, ये तो ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बता दिया है। बढ़िया वाले कूपन से आप लोगों को पढ़ाया जाता है। ये बढ़िया वाला क्या है? ये बढ़िया वाले का मतलब होता है बेटा जी कि 2D, 3D assets, animation को यूज करके आप लोगों को ऐप के ऊपर पढ़ाया जाता है। साथ में बेटा जी आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं, टेस्ट को कस्टमाइज कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने बोला कि यहाँ पे जो फी है वो बहुत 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 कम है बेटा जी, ठीक है। ये लो पिज्जा के प्राइस में आपको कोर्सेज मिलते हैं। 3 महीने का जो कोर्स है बेटा जी वो 599 पर मंथ में आप लोगों को पड़ता है। अगर आप एक साल का कोर्स खरीदते हैं तो वो 499 पर मंथ आप लोगों को पड़ेगा और 1 मंथ का जो प्लान है वो 699 पर मंथ आप लोगों के लिए रहने वाला। और इस पर भी डिस्काउंट मिल जाता है, कुछ ना कुछ कोड चलते रहते हैं, ठीक है। चलिए बेटा तो अभी स्टार्ट कर लेते हैं फिर आज के चैप्टर को। हमारा जो चैप्टर है बेटा जी जो स्टार्ट हुआ था कल, जो स्टार्ट हुआ था हमारा चैप्टर वो था motion in a straight line, ठीक है। क्या था बेटा जी? Motion in a straight line था, और इसका आज हम पार्ट टू कर रहे हैं, motion in a straight line, और इसका आज करेंगे हम पार्ट नंबर टू। इसमें कहां से हम शुरुआत करेंगे बेटा जी? देखो, इससे पहले मैं आप लोगों को क्या-क्या चीजें करवा चुका हूं। इससे पहले मैं आप लोगों को पूरा बेसिक करवा चुका हूं कि डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, स्पीड क्या होती है, वेरिएबल स्पीड क्या होती है, इंस्टेंटेनियस स्पीड क्या होती है, वेलोसिटी क्या होती है, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होती है, वेरिएबल वेलोसिटी क्या होती है, सब चीजें हमने सीख ली हैं कल के लेक्चर में। आज हम शुरुआत करेंगे बेटा जी एक्सेलरेशन से। कहां से शुरुआत करेंगे? एक्सेलरेशन से शुरुआत करने वाले हैं बेटा जी, ठीक है। कहां से शुरुआत करने वाले हैं? एक्सेलरेशन से शुरुआत करने वाले हैं बेटा जी, ठीक है। चलिए, तो एक्सेलरेशन क्या होता है? देखो यार, एक्सेलरेशन जो होता है वो होता है, फॉर्मूला हम लिखेंगे सीधा, change in velocity upon change in time या time taken, change in velocity और नीचे आएगा टाइम टेकन, नीचे आएगा बेटा जी टाइम टेकन। ओके ओके बेटा, ये होता है हमारे पास एक्सेलरेशन, ये होता है हमारे पास एक्सेलरेशन। क्लियर है इतनी बातें? यस और नो, फटाफट से एक बार बताओ सभी बच्चे, ठीक है बेटा। तो एक्सेलरेशन समझ में आया कि एक्सेलरेशन क्या होता है, it is the ratio, या फिर बोल सकते हो कि rate of change of velocity अब विद टाइम आप लोग बोल सकते हो। एक मिनट रुकिएगा, पेन किधर गया हमारा दूसरा, इसको कंसीडर करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे जो एक्सेलरेशन होता है उसको बेटा जी हम किससे शो करते हैं? उसको शो करते हैं ए से, और ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। हमने बोला कि ये क्या है, चेंज इन वेलोसिटी, तो उसको हम लिख सकते हैं डेल्टा वी वेक्टर अपॉन में टाइम, क्योंकि कुछ भी टाइम अगर मान लो आपका मोशन स्टार्ट हुआ है तो कुछ भी टाइम होगा, जहां तक हम नोट कर रहे हैं तो वहां पे टाइम कुछ और होगा, तो आप यहाँ पे भी चेंज ही लिख रहे हो। यहाँ पे भी आप लोग क्या लिख रहे हो बेटा जी, चेंज लिख रहे हो, ठीक है। अगर हमने आ, क्या बोला है कि ए वेक्टर है ये, तो आप बोल सकते हो कि it is a vector quantity. ये कैसी क्वांटिटी है बेटा जी? वेक्टर क्वांटिटी है। ये कैसी क्वांटिटी है? Vector quantity. अगर ये एक वेक्टर क्वांटिटी है तो इसकी डायरेक्शन की भी हमें जरूरत पड़ने वाली है। हाँ जी, हमें इसकी डायरेक्शन की भी जरूरत पड़ने वाली है। तो डायरेक्शन जो हमेशा होती है एक्सेलरेशन की वो नेट फोर्स की तरफ होती है, नेट फोर्स की तरफ होती है। जिस दिशा में नेट फोर्स लगेगा उस दिशा में, मान लो आप लोग बढ़ते जा रहे हो, ऐसे चलते जा रहे हो और आपकी स्पीड उसी मतलब वेलोसिटी बोलो बढ़ती जा रही है उसी डायरेक्शन में, तो आपके ऊपर एक नेट फोर्स लग रही है जिससे आपकी स्पीड या वेलोसिटी एक ही दिशा में बढ़ती जा रही है, तो इसका मतलब एक्सेलरेशन उधर हो रहा है। लेकिन आप इधर चल रहे हो बट आपकी स्पीड घटती जा रही है, वेलोसिटी कम होती जा रही है, मींस आपकी स्पीड एक फिक्स डायरेक्शन में कम होती जा रही है, तो इसका मतलब आपको कोई नेट फोर्स इधर की तरफ लग रही है, तो आप बोलोगे कि एक्सेलरेशन इधर है, ठीक है। तो इस तरीके से जो डायरेक्शन है वो नेट फोर्स पे डिपेंड करता है। अगर हम इसकी एसआई यूनिट की बात करें, अगर हम इसकी किसकी बात करें बेटा जी, एसआई यूनिट की बात करें, तो एसआई यूनिट क्या होगा?
हाँ जी, ऊपर वेलोसिटी है तो वेलोसिटी लिखते हैं मीटर पर सेकंड में, नीचे टाइम पहले से है तो इंटू में टाइम मीन सेकंड, तो ये बना मीटर पर सेकंड स्क्वायर बन गया बेटा जी। अगर मैं इसकी डायमेंशन की बात करूं, अगर मैं इसकी डायमेंशन की बात करूं बेटा तो वो क्या बनने वाली है, देखो मीटर है तो लेंथ होता है तो ये एल बन गया, टाइम जो सेकंड है वो टाइम होता है और उसके ऊपर पावर है माइनस टू, तो this is the dimension of acceleration, this is the dimension of acceleration बेटा जी। इतनी बात मेरे ख्याल से सभी को समझ में आई होगी और इसमें कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है कि भाई कुछ अलग बोल दिया हो। एक्सेलरेशन बोला है change in velocity upon time होता है, ठीक है, वेक्टर क्वांटिटी है और डायरेक्शन क्या होगी, नेट फोर्स की दिशा में होती है, ठीक है। चलो अब ये होते हैं हमारे पास तीन तरीके से, मतलब एक्सेलरेशन को हम तीन तरीके से या फिर आ, हाँ तीन तरीके से यहाँ पे पढ़ रहे होंगे। जैसे कि मैंने लिखा कि जो एक्सेलरेशन है, जस्ट अ मिनट, ज़्यादा ही छोटा लिख दिया यार, हम्म मैंने लिखा कि जो यहाँ पे एक्सेलरेशन है वो क्या है बेटा जी, वो तीन तरीके से है। एक हम पढ़ने वाले हैं यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ठीक है, एक हम पढ़ने वाले हैं यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। तो वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या है बेटा, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या है, इससे तुम्हें क्या पता लगता है। देखो यार, हमने बोला कि acceleration is what, change in velocity upon time taken या टाइम इंटरवल। अब वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन बोल रहा है, अब वो क्या बोल रहा है बेटा जी, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन बोल रहा है। तो इसका मतलब ये है कि जो चेंज वेलोसिटी में हो रहा है वो इक्वल हो रहा है, ठीक है। तो यहां पे आप बोलोगे कि velocity changes by equal amount, ठीक है, velocity changes by equal amount, equal amount in equal interval of time, in equal interval of time बेटा जी, ठीक है, इंटरवल ऑफ टाइम। बताइए किसी को कोई दिक्कत? अरे भाई सिंपल सी तो बात है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है बेटा जी, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की बात कर रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि जो वेलोसिटी में चेंज हो रहा है वो इक्वल अमाउंट से हो रहा है, यस और नो? या फिर बोलो भाई जो वेलोसिटी है वो एक तरीके से बराबर अमाउंट से बदल रही है, वही बात है यार, इक्वल अमाउंट से चेंज होना या बराबर मात्रा से बराबर अमाउंट से बदलना, बात तो वही है, हिंदी इंग्लिश बोल रहे हैं बस, ठीक है। तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब है कि जब भी वेलोसिटी में चेंज हो इक्वल अमाउंट से in equal interval of time.
ठीक है। जैसे कि मान लो अभी वेलोसिटी है यार दो, फिर वेलोसिटी हो गई है चार, फिर वेलोसिटी हो गई है छः, फिर वेलोसिटी हो गई है आठ, फिर वेलोसिटी हो गई है दस, तो इनमें जो चेंज आ रहा है वो इक्वल है। और मान लो ये जो चेंज है वो एक एक सेकंड में आ रहा है, मान लेते हैं एक एक सेकंड में आ रहा है, तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल चेंज आ रहा है, ठीक है। समझ में आई चीजें, यस और नो? समझ में आई कि भाई वेलोसिटी में चेंज हुआ by equal amount in equal interval of time. चलो अगर तुमसे कोई पूछे कि नॉन यूनिफॉर्म क्या है, अगर तुमसे कोई पूछे कि what is the non uniform acceleration, non uniform acceleration, ठीक है, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ठीक है, इसको हम कई बार यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन भी बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, कई बार यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन भी बोलते हैं बेटा जी। तो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब है कि जो वेलोसिटी है बेटा जी, ठीक है, velocity changes by, velocity changes by, changes by unequal, unequal amount, ठीक है, समझ में आया, यस और नो? हाँ जी, क्या चीज है ये, हमने क्या बोला कि नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या है, velocity changes by unequal amount in equal interval of time, in equal interval of time, ठीक है, इंटरवल ऑफ टाइम। या फिर आप बोल सकते हो कि भाई, या फिर तुम ऐसा भी बोल सकते हो कि velocity changes by equal amount in unequal interval of time. अब किसी को भी अनइक्वल कर सकते हो टाइम को, या फिर आप लोग वेलोसिटी को बोल सकते हो। तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन समझ में आ गया, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन समझ में आ गया। अब बारी है किसकी यार, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन की। किसकी बारी है, इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन की अभी बारी है बेटा जी, ठीक है। What is instantaneous acceleration? हाँ जी, व्हाट इज इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन? नाम से पता लग रहा है, नाम से पता लग रहा है कि क्या होता है इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। भाई acceleration at any instant of time, ठीक है। क्या बोल रहे हो, क्या बोलोगे भैया, acceleration, acceleration at any instant of, instant of time, ठीक है, उसे बोलते हैं हम क्या, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। भाई कल हमने वेलोसिटी पढ़ी थी, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, तो वो क्या था, velocity at any instant of time, ठीक है। और यहां पे भी वही है, acceleration at any instant of time बेटा जी। क्लियर है इतनी बातें? जल्दी से एक बार बताओ फटाफट से, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ फिर बढ़ते हैं, जल्दी से बताओ फटाफट से बताइए।
ओके, तो इसको इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन को लिखते कैसे हैं वो देख लेते हैं। देखो हमें पता है कि एक्सेलरेशन कैसे लिखा जाता है बेटा जी, हमें पता है एक्सेलरेशन लिखा जाता है change in velocity upon change in time से लिखा जाता है, यस और नो। अब हमने इंस्टेंट की बात कर ली, एट एनी इंस्टेंट की बात कर ली, एट एनी इंस्टेंट, ठीक है, हमने बात कर ली एट एनी इंस्टेंट की, एट एनी इंस्टेंट। तो एट एनी इंस्टेंट का मतलब है कि आप एक छोटे से टाइम की बात कर रहे हो, मीन्स आप यार नौ बज के आ, मतलब कुछ भी नौ बजे आप काम ने, आपने कोई भी काम स्टार्ट किया और वो काम करते करते आपको साढ़े नौ हो गए। तो मैं पूछता हूँ कि नौ बज के भाई साहब इक्कीस मिनट पे कितना काम हुआ था, मैं एग्जैक्ट पूछ रहा हूँ, उस टाइम मतलब उस टाइम पे पूछ रहा हूँ, तो टाइम बहुत ज़्यादा छोटा है। तो इसका मतलब हम क्या करेंगे, जब भी इंस्टेंट की बात करेंगे तो उस टाइम पे टाइम को बहुत छोटा हम कंसीडर करेंगे, टाइम को अप्रोच कराएंगे किसको, जीरो के लिए। टाइम को अप्रोच करा देंगे किसके लिए बेटा जी, जीरो के लिए अप्रोच करा देंगे। तो यहाँ पे ये इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन को हम ए आई से लिखेंगे ऐसे, और ये हो जाएगा कि हमने टाइम पे एक लिमिट लगा दी जिसमें टाइम जो है वो अप्रोच कर रहा है जीरो को, तो ये बन गया डेल्टा वी अपॉन में delta t, means A I is equal to हो गया डी वी बाई में डी टी हो गया। ए आई जो हो गया वो डी वी बाई में डी टी हो गया बेटा जी। क्लियर इतनी बातें, यस और नो। तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन के लिए आपको ये फॉर्मूला यूज करना है, जैसे आपको इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी हमने बात करी थी बेटा जी, ठीक है। इसके अलावा तुमसे कई बार पूछ लिया जाता है कि कई बार क्वेश्चन में दिया होता है कि पॉजिटिव एक्सेलरेशन क्या है, नेगेटिव एक्सेलरेशन क्या है, वो दी होती है, ठीक है। देखो यार, पॉजिटिव एक्सेलरेशन जब भी बात करेंगे, जब भी आप लोगों को कोई बोले क्वेश्चन के अंदर या कहीं पे भी जब कॉन्सेप्ट में बोलेगा कि पॉजिटिव एक्सेलरेशन है बॉडी का, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि उसकी जो वेलोसिटी है वो इंक्रीजिंग है। उसकी जो वेलोसिटी है वो कैसी है बेटा जी, इंक्रीजिंग है, ठीक है। उसकी जो वेलोसिटी है वो इंक्रीजिंग है। जैसे सिंपल सी बात है कि एक बस स्टैंड से बस निकली, तो बस निकलती है, क्या करती है, धीरे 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 इसकी वेलोसिटी बढ़ती जाती है। तो वेलोसिटी जब इंक्रीजिंग है तो आप बोलोगे एक्सेलरेशन इज पॉजिटिव, ठीक है। अगर मान लीजिए तुमसे बोला गया कि नेगेटिव एक्सेलरेशन है, क्या बोला गया बेटा जी, नेगेटिव एक्सेलरेशन है, क्या बोला गया, नेगेटिव एक्सेलरेशन है। तो नेगेटिव एक्सेलरेशन के केस में क्या करेंगे, इसका मतलब है कि वेलोसिटी क्या हो रही है, डिक्रीजिंग है। इसका मतलब है कि वेलोसिटी क्या है बेटा जी, डिक्रीजिंग है। ओके, चलो, तो कोई डाउट अगर है तो पूछ लो यार, कोई डाउट अगर है तो पूछ लो जल्दी से, फटाफट से पूछ लो, जल्दी से बताइए।
ठीक है। और ये डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग किसके साथ, टाइम के साथ, सिंपल सा फंडा है भैया। पॉजिटिव एक्सेलरेशन जब वेलोसिटी इंक्रीजिंग है, इंक्रीज हो रही है या इंक्रीजेज विद टाइम, आप ऐसे भी लिख सकते हो यार, इंक्रीजेज विद टाइम, आप ऐसे भी लिख सकते हो, इंक्रीजेज विद टाइम बेटा जी, ठीक है, इंक्रीजेज विद टाइम। यहाँ पे आप बोल रहे हो, इस, यहाँ पे इसका मतलब क्या बोल रहे हो कि decreases with time, decreases with time बेटा जी, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलें। हाँ जी, नेक्स्ट टॉपिक क्या आता है हमारे पास एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अगर हम करें, क्योंकि न्यू सिलेबस है, तो नेक्स्ट आता है बेटा जी kinematic equation for uniformly accelerated motion, ठीक है, kinematic equation for uniformly accelerated motion, उनको कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट है kinematic, kinematic matrix equation, equation, equation for uniformly, uniformly और यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। और इसका मतलब तो तुम्हें पता ही होगा, अभी करवाया ही है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन बेटा जी, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन बेटा जी, ठीक है, यस और नो करे। अभी हमने किया था ना यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या होता है, तो उसमें बोला था velocity changes by equal amount in equal interval of time, ठीक है, मतलब आप यहाँ पे ये बोल सकते हो एक्सेलरेशन एक तरीके से कांस्टेंट है, ये भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है, ठीक है। मीन्स आप यहाँ पे ए को कांस्टेंट बोल सकते हो, ए को कांस्टेंट बोल सकते हो। बताओ तो भैया हमारे पास आती है कितनी इक्वेशन, हमारे पास आती हैं तीन इक्वेशन, ठीक है, ठीक है, एक अलग से इक्वेशन होती है उसको बाद में करेंगे, पहले तीन इक्वेशन जो होती है उसको समझ लो। एक होती है v is equal to u plus में ए टी, ये इक्वेशन होती है जिसमें v जो होता है वो हमारे पास फाइनल वेलोसिटी होती है बेटा जी, v जो होता है वो हमारे पास फाइनल वेलोसिटी होती है, ठीक है। U जो होता है वो हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी होती है, ठीक है, इनिशियल वेलोसिटी होती है। और a जो होता है वो एक्सेलरेशन होता है, क्या होता है बेटा जी, एक्सेलरेशन होता है, ठीक है, एक्सेलरेशन होता है। और t जो होता है वो टाइम होता है, ठीक है, t जो होता है वो टाइम होता है बेटा, ठीक है। ये जो पहली इक्वेशन हमने लिखी है इसका डेरिवेशन भी करेंगे, बट पहले समझो, पहले समझो यार, ठीक है, कि v जो है वो क्या है, u plus में ए टी है, V क्या है, u प्लस में at। v जो है वो फाइनल वेलोसिटी है, u जो है वो इनिशियल वेलोसिटी है, a जो है एक्सेलरेशन है और t जो है टाइम है। देखो इनिशियल वेलोसिटी, कुछ टाइम बीता, एक्सेलरेशन हुआ होगा तो वो वेलोसिटी कुछ बनी होगी, तो टोटल वेलोसिटी हमारे पास आ गई, ठीक है। चलिए एक इक्वेशन आती है बेटा हमारे पास, कौन सी, डिस्प्लेसमेंट की आती है, वो होती है s is equal to U T plus में हाफ ए टी स्क्वायर होती है, ठीक है, प्लस में हाफ ए टी स्क्वायर होती है। ये इक्वेशन होती है जिसमें s जो वो डिस्प्लेसमेंट होता है ना, s जो होता है वो क्या होता है बेटा जी, डिस्प्लेसमेंट होता है। S जो होता है वो हमारे पास डिस्प्लेसमेंट होता है। बाकी सारी चीजें लिख रखी है मैंने, u ऊपर की तरफ लिख रखी है, u भी बता रखा है, a भी बता रखा है और टाइम भी बता रखा है, ठीक है। थर्ड इक्वेशन आती है बेटा जी हमारे पास v square minus u square is equal to two A S, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन ही है बट अलग वेलोसिटी पे है। यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट टाइम के अकॉर्डिंग है, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट वेलोसिटी के अकॉर्डिंग है, ठीक है, समझ में आया। तो सारी चीजें ऊपर बता रखी हैं, अब इनका करते हैं डेरिवेशन। अब अगर हम बात करें यार डेरिवेशन की, तो डेरिवेशन जो है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे कोर्स के अंदर वो ग्राफिकल मेथड से है। कौन से मेथड से है बेटा जी, ग्राफिकल मेथड से है सिर्फ और सिर्फ। कैलकुलस मेथड जो है वो डिलीटेड है, उसकी जरूरत नहीं है हमें, ठीक है। तो ग्राफिकल मेथड से हम करने वाले हैं इन सब इक्वेशंस की क्या डेरिवेशन अभी करने वाले हैं बेटा जी। क्या करने वाले हैं, अरे फिर से यही हो गया क्या, चलो क्या करने वाले हैं बेटा जी, अभी डेरिवेशन अभी हम करने वाले हैं, ठीक है। ग्राफिकल मेथड से करेंगे, किससे करेंगे बेटा जी, ग्राफिकल मेथड से करने वाले हैं। अभी तक जितना समझाया है वो सारा समझ में आया या नहीं आया, फटाफट से एक बार बताओ यार, फटाफट से एक बार बताओ। चलो तो डेरिवेशन करते हैं, और जैसा कि मैंने बोला कि ग्राफ के मेथड से हमें ये करना है, तो उसके लिए हम सबसे पहले एक ग्राफ बनाएंगे बेटा जी, ठीक है, एक ग्राफ बनाएंगे, ओके, हम्म ठीक है। हमने क्या किया कि एक, और ये किसके लिए कर रहे हैं हम, यूनिफॉर्म यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर मैं ये बोलूं कि इस साइड हमारे पास क्या है, वेलोसिटी है। अगर मैं बोलूं कि इस साइड हमारे पास वेलोसिटी है, इस साइड हमारे पास क्या है बेटा जी, टाइम है, ठीक है। और मैं बोलूं कि एक ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है यहाँ पे, यूनिफॉर्म मोशन कर रहा है, तो उसका ग्राफ जो है कॉमन सी बात है कि ऐसा आने वाला है, ऐसा आने वाला है बेटा जी। यहाँ पे क्या है, ये ये है मान लेते हैं इनिशियल वेलोसिटी जिसको मैंने यू बोला, ठीक है।
और इस टाइम पे टाइम कितना है बेटा जी, यहाँ पे जीरो है। अब इसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो यार, यहाँ पे इस टाइम पे यहाँ पे टाइम कितना है, इस टाइम पे यहाँ पे टाइम कुछ भी, ये पहले बोल दो ये टाइम है इधर और ये हो गया टी, ठीक है। और यहाँ पे देखो, इस एक्सिस पे देखो, इस एक्सिस पे देखो, तो इस एक्सिस पे इसको हमने बोला ये फाइनल वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी बोल दो, ठीक है। तो ये है भैया यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए ये ग्राफ, और ग्राफ भी मैं आप लोगों को समझाऊंगा तो बिल्कुल अच्छे तरीके से आप लोगों को ये आ जाने वाला है बेटा जी। क्या इतनी बातें समझ में आई? यस और नो? क्या इतनी बातें समझ में आई? बस इस ग्राफिकल मेथड से हमें इन इक्वेशंस को फाइंड आउट करना है। अब आपको पता है कि यार जो वेलोसिटी होती है, सॉरी जो एक्सेलरेशन होता है वो क्या होता है? आपको पता है कि जो एक्सेलरेशन होता है वो होता है change in velocity upon change in time. तो यहाँ पे अगर मैं ये चेंज लिखूं तो वो चेंज कैसे है? देखो जब टाइम कितना है, जीरो है, तो वेलोसिटी u है, जब टाइम t हो गया तो वेलोसिटी कितनी है, v है। तो आप क्या यहाँ पे ये लिख सकते हो कि चेंज जो है वो v माइनस you और t माइनस जीरो है, यस और नो लिख सकते हो। तो यहाँ से आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे क्या मिलेगा, v minus u is equal to A T मिल जाएगा। मीन्स v की वैल्यू इज u प्लस में ए टी बन गई, u प्लस में ए टी बन गई बेटा जी। तो ये बन गया आप लोगों के पास इक्वेशन, ये बन गया आप लोगों के पास पहला इक्वेशन। कोई डाउट किसी को इतने में? हाँ जी, किसी को इतने में कोई भी डाउट अगर है तो बता सकता है। मेरे ख्याल से इतने में कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल आसान है, ठीक है। अब हम करेंगे कौन सी इक्वेशन, अब हम करने वाले हैं बेटा जी इक्वेशन दूसरी, जो कि क्या है, s is equal to U T plus में हाफ ए टी स्क्वायर है, ठीक है, ए टी स्क्वायर है। इसको हम फाइंड आउट करने वाले हैं, इस ग्राफ से हम फाइंड आउट करने वाले हैं, ठीक है। आप एक काम करो यार, इस ग्राफ में आप पहले ये एक लाइन लगा लो ऐसे, तो नीचे वाला जो पोर्शन है वो एक तरीके से रेक्टेंगल का पोर्शन बन गया ना, ये ये वाला जो पोर्शन है वो रेक्टेंगुलर पोर्शन हो गया, ओके। और इस तरीके से ये जो पोर्शन है ये आपका ट्रायंगल का बन जाएगा, ठीक है, ये आपका क्या बन जाएगा, ट्रायंगल का बन जाएगा, ओके। जल्दी से बताइए अब यहाँ पे ये चीज क्यों करी, क्योंकि भाई साहब अगर मैं एरिया अंडर द कर्व निकाल दूं, अगर मैं एरिया अंडर द कर्व निकाल दूं, area under the curve, under the curve निकाल दूं, तो मुझे क्या मिलेगा बेटा जी, मुझे मिल जाएगा डिस्प्लेसमेंट। क्यों? क्योंकि यार इस साइड कौन है, v है, इस साइड कौन है, t है, तो जो भी मैं ग्राफ बना रहा हूं उसका अगर एरिया मैं निकाल रहा हूं तो इसका मतलब मैं डिस्प्लेसमेंट निकाल रहा हूं। भाई v और t को अगर मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो डिस्प्लेसमेंट आएगा या नहीं आएगा? एरिया के लिए हम क्या कर रहे हैं, इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं इससे। देखो एरिया अंडर द कर्व वो हमें क्या देगा, वो हमें डिस्प्लेसमेंट दे देगा।
वो हमें क्या देगा बेटा जी, डिस्प्लेसमेंट दे देगा। ओके, अब ये डिस्प्लेसमेंट जो है ये हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है। चलो, तो डिस्प्लेसमेंट क्या होगी, एरिया अंडर द कर्व। अब जो एरिया अंडर द कर्व है वो दो तरीके से है, ट्राइंगल भी है और रेक्टेंगल भी है। तो पहले रेक्टेंगल का एरिया लिखो, पहले आप लोग रेक्टेंगल का एरिया लिखिए। ये वाली जो लेंथ है ये कितनी है, t minus zero is t. यहां तक कितना है, यहाँ पे जीरो वेलोसिटी, यहाँ पे कुछ ना कुछ you initial यहाँ पे देख रखा ना, तो कितनी हो गई, यू हो गई, मतलब ये साइड you है, ये साइड टी है। तो पहला एरिया आ गया you into में टी प्लस कौन सा एरिया आ गया, ट्रायंगल का। ट्रायंगल के हम क्या करते हैं, हाफ, फिर उसके बाद क्या करते हैं बेटा जी, हाफ लिखते हैं, फिर उसके बाद ये वाली हाइट ये कितनी है, v माइनस यू है, v माइनस यू है, ठीक है। और ये कितना है बेटा, ये कितना है जल्दी से बताइए फटाफट से। हम क्या करते हैं, बेस इनटू में हाइट करते हैं बेटा जी, क्या करते हैं, बेस इनटू में हाइट करते हैं। तो यहां पे हो जाएगा कौन, टाइम। देखो हाफ लिखा, ये कितना है v माइनस यू, ये कितना है t माइनस जीरो, तो t बचा। ये इक्वेशन आ गई, यस और नो फटाफट से एक बार बताइए सभी बच्चे। हाँ जी, क्या इतना पोर्शन सभी को समझ में आया या नहीं आया बेटा जी? क्या इतना पोर्शन सभी को समझ में आया या नहीं आया? अब यहाँ इस इक्वेशन को समझो, इस इक्वेशन को समझो। अगर मैं इसको ऐसे v माइनस यू लिख दूं तो क्या ये ए टी के बराबर है? तो इसका मतलब ये जो v माइनस यू है यहाँ पे क्या आ जाएगा, यू टी प्लस में हाफ v माइनस यू की जगह ए टी आ जाएगा, तो ये ए टी, टी पहले से पड़ा है तो स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो ये हो गई हमारी डिजायर्ड इक्वेशन जो हमें चाहिए बेटा जी, जो हमें चाहिए। यस और नो फटाफट से बताओ जल्दी से सभी बच्चे, इतना समझ में आ गया होगा। अब हम करेंगे हमारी नेक्स्ट इक्वेशन। अब हम करने वाले हैं हमारी नेक्स्ट इक्वेशन। नेक्स्ट इक्वेशन कौन सी है? नेक्स्ट इक्वेशन है बेटा जी v square minus u square is equal to two A S, ये हम करने वाले हैं। इसके बाद हम करेंगे मोशन अंडर ग्रेविटी, इसके बाद हम करेंगे मोशन अंडर ग्रेविटी। ओके, तो इसका इक्वेशन का जो है डेरिवेशन हम सीखने वाले हैं। हम क्या करते हैं, इसको एक नंबर दे देते हैं। तो यहां पे हम लिखेंगे from equation first, from equation first S को क्या लिख सकते हैं, एस को लिख सकते हैं यू टी प्लस में इसको मल्टीप्लाई कर दो, ये बनेगा हाफ वी, ठीक है, और टी आ गया माइनस हाफ यू और टी आ गया बेटा जी, ठीक है। यस और नो फटाफट से एक बार बताइए सभी बच्चे जल्दी से। या फिर हम एक काम करते हैं, या फिर हम एक काम करते हैं, यहाँ पे वैल्यूज को पुट कर देते हैं बेटा जी, यहाँ पे वैल्यूज को पुट कर देते हैं, मतलब ऐसे करते हैं, या तो सॉल्यूशन कर लो सबसे पहले, इसका सॉल्यूशन करो तो ये मिलेगा s is equal to कितना, पूरा एलसीएम ले लो, ठीक है। तो यहाँ पे बनेगा two U T plus V T minus U T. तो ये यू टी से यू टी ये वाला कैंसिल होगा, मतलब दो है, ये एक माइनस हो रहा है, तो आपके पास एस जो बचा वो कितना बचेगा, एस जो बचेगा वो बचेगा यू टी या फिर बोलो वी टी प्लस में यू टी बाय में बच जाएगा टू बेटा जी, ठीक है, क्योंकि यहाँ से दो था ये एक था, तो दो में से एक गया तो एक बचने वाला और ये प्लस का है ही है, तो ये बन गया। Means S is equal to ये हो जाएगा v प्लस यू और यहाँ पे हो जाएगा t, इधर t हो जाएगा और नीचे टू है, ठीक है। हम यहाँ पे ये जो v by v plus u by two है इसको एवरेज वेलोसिटी भी लिख सकते हैं। कांस्टेंट के केस में हम इसको इजीली लिख सकते हैं कि ये v प्लस में u बाय में टू होगा, ठीक है, ये v plus u, v plus u by में टू बोल सकते हैं एवरेज वेलोसिटी, बट अभी के लिए छोड़ो, आप इस पे ध्यान करो। आपको पता है कि यार v क्या होता है, v होता है u प्लस में a t, means v minus u upon a is equal to t की वैल्यू हो सकती है। तो इस t की वैल्यू को यहाँ पे पुट करो तो ये बनेगा s is equal to v plus में u पहले से है, t की वैल्यू हुई v माइनस यू बाय में हुआ a, मीन्स और टू पहले से पड़ा हुआ है यहाँ पे, है ना, तो ये हो गया टू ए एस एक साइड और यहाँ पे आ जाएगा a plus b a minus b means v square minus u square, तो v square minus u square is equal to आ गया टू ए एस, ठीक है बेटा। जल्दी से एक बार फटाफट से सभी बच्चे बताइए। तो जो इक्वेशन हमें चाहिए थी वो सारी अभी हमने फाइंड आउट कर ली है, ठीक है। नेक्स्ट हम करेंगे distance covered in nth second या displacement covered in nth second बेटा जी, ठीक है। चलिए हो गया ये। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट इक्वेशन आती है बेटा जी वो आती है distance covered in nth second, distance covered, just a minute, distance covered in in nth in nth second, ठीक है। तो यार जब भी आप लोग nth सेकंड की बात कर रहे हो, मतलब nवें सेकंड की बात कर रहे हो, छठवें सेकंड की बात कर रहे हो, आठवें सेकंड की बात कर रहे हो, तो उसको कैसे फाइंड आउट किया जाएगा। आप क्या करो यार, जो पहले nth सेकंड है उसमें डिस्टेंस लिखो, है ना। मान लो कि जो डिस्टेंस कवर्ड हुआ फर्स्ट nth सेकंड में, ठीक है, distance covered in first nth second, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि distance covered in covered in first nth second, ठीक है, फर्स्ट nth second बेटा जी। तो उसको कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे एस nth, क्योंकि हम nth के लिए कर रहे हैं, है ना। एक minute, distance covered in first n second बोलो, पहले एन सेकंड बोलो, हम्म, एन सेकंड बोलो आप लोग, ठीक है, जस्ट अ मिनट। यहाँ पे आप लिखो एन सेकंड, पहले एन सेकंड में आप लोगों ने डिस्टेंस लिख दिया, तो उसको कैसे लिखेंगे, जैसे आपको पता है कि S is equal to U T होता है। अब टी की जगह हम एन मान रहे हैं, एन सेकंड मान रहे हैं ना, तो यहाँ पे हम एस एन लिख रहे हैं, ये हो जाएगा यू टी की जगह यू एन प्लस में हाफ ए एन स्क्वायर। ये पहली इक्वेशन हो गई है। किसी को अगर डाउट है तो वो बता सकता है, हाँ जी, किसी को अगर डाउट आ रहा है तो वो बता सकता है, जल्दी से बताइए फटाफट से सभी बच्चे। इतनी बातें मेरे ख्याल से सभी को समझ में आई होगी, इतनी बातें मेरे ख्याल से सभी को समझ में आई होगी, यस और नो, ठीक है। चलो अब मैं क्या करता हूं, देखो यार, मैंने बोला कि एन सेकंड में, कि आठ सेकंड में मान लो मैंने बोला कि इतना डिस्टेंस कवर्ड हो रहा है, और मैं बोल दूं कि सात सेकंड में कितना डिस्टेंस कवर्ड होगा, तो अगर मैं दोनों का डिस्टेंस माइनस कर दूंगा तो एनथ की बात हो जाएगी। किसकी बात हो जाएगी बेटा जी, फिर एनथ की बात हो जाएगी। भाई कॉमन सी बात है, मैंने आठ सेकंड में डिस्टेंस कवर कर दिया, सात सेकंड में डिस्टेंस कवर कर दिया, उन दोनों को माइनस कर दिया, तो जो एक सेकंड भी बचा है वो जो सेकंड हम बात कर रहे हैं एनथवा सेकंड, वो सेकंड होगा, मींस कोई भी सेकंड जिसका नाम हम, जिसकी वैल्यू हम फाइंड आउट कर रहे होंगे। तो यहां पे अब क्या करेंगे, distance covered in, distance covered in, covered in first n minus one second, distance covered in first n minus one second, तो वो लिखेंगे हम S n minus one is equal to U T की जगह अब एन माइनस वन होगा प्लस हाफ ए, यहाँ पे होगा एन माइनस वन का होल स्क्वायर। तो ये बन जाएगा बेटा जी S n minus one is equal to कितना हुआ ये, ये हुआ U n minus one plus half A, ये बन जाएगा n square plus one minus two n, ठीक है, ये बन जाने वाला है। अब बेटा जी हमें निकालना है एनथ सेकंड के लिए, किसके लिए निकालना है, एनथ के लिए। तो एनथ के लिए हम सिंपल सा क्या करेंगे, हम एनथ के लिए क्या करने वाले हैं बेटा जी, एनथ के लिए हम एस एन माइनस कर देंगे एस माइनस वन वाला, पहले वाला देखो टोटल डिस्टेंस, उससे एक सेकंड पहले का डिस्टेंस, तो हमें एग्जैक्ट एनथ वाला जो भी पॉइंट होगा वो समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको माइनस करने वाले हो, मीन्स यहाँ पे आप एस एनथ जब लिखोगे तो ये बन जाएगा क्या आप लोगों के सामने, U n plus half A n का स्क्वायर माइनस करेंगे ये कितना है बेटा, इसको ऐसे लिख लो, U N minus one plus half A, ये हो गया N square plus one minus two N, बस ये हो जाएगा बेटा जी। अब इसको सिर्फ क्या करना है, कट पीट करना है, है ना, कट करना, जो कट हो रहा होगा उसको कर देंगे। ओके, तो क्या ही दिक्कत है यार, कर सकते हो आप सिंपली। तो ये एस एन एथ हुआ, यहाँ पे आ गया यू एन प्लस में one by two A N square, यहाँ पे माइनस है तो अंदर बनेगा minus U N minus minus plus U, है ना, प्लस यू माइनस यहाँ पे आएगा तो minus one by two A और ये N square plus one minus two N ऐसी का ऐसी रह गया, ठीक है। तो यू एन से यू एन कट कर दो, ठीक है, इसको सॉल्व कर लो यार। तो एस एन एथ क्या आएगा, एस एन एथ आ जाएगा half A N square plus U, ये अंदर जाएगा तो minus one by two A N का स्क्वायर होगा, ये अंदर जाएगा तो minus one by two A होगा, ये अंदर जाएगा तो प्लस हो जाएगा और साथ में क्या हो जाएगा यहाँ पे ए एन हो जाएगा, ठीक है, साथ में ए एन हो जाएगा ना। चलो तो ये इससे कट, इससे कट, है ना, तो क्या बचा S N th is equal to U plus में ए कॉमन ले लो, अंदर क्या बचा यार, एक मिनट इसको पहले लिख लो यहाँ पे, ये होगा minus one by two A plus A N हो गया, है ना, ऐसे हो गया, यस और नो। अब आप यहाँ पे एस एन एथ लिखो, इसको पूरा सॉल्व कर लो, you minus minus नहीं प्लस का ए बाहर ले लो, ठीक है, अंदर रह जाएगा। जब आपने प्लस का ए बाहर लिया तो यहाँ पे आप लोगों के पास क्या कुछ बनने वाला है, यहाँ पे बन जाएगा बेटा जी टू एन माइनस वन और नीचे टू है ये, है ना, टू को हम बाहर ले लेंगे ना, यही बनेगा। देखो मल्टीप्लाई करके देख लो यही बन रहा है या नहीं बन रहा है, मल्टीप्लाई करके देख लो ये बन रहा है या नहीं। You plus में इसको अगर अंदर मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो ए बाई टू इंटू में टू एन है, माइनस में ए बाई टू कर रहा हूँ तो टू से टू कैंसिल हो रहा है, तो you plus में ए एन माइनस में ए बाई टू, यही तो है। देखो ना, यू यू प्लस में ए एन प्लस में N minus A by two A by two, ठीक है, ए बाई में टू ही है, तो यही रिलेशन आप लोगों के पास आने वाला है बेटा जी। एक बार फटाफट से देखिएगा, बताइए फटाफट से समझ में आया या नहीं आया। You plus में A by two, two N minus one, ये आया, ये आता है हमारा distance covered in nth second, ठीक है। इससे आगे बेटा अब करेंगे हम motion in motion under gravity करने वाले हैं और साथ में कुछ ग्राफ्स देखने वाले हैं। एक बार इसको नोट करिएगा, फिर आगे की तरफ चलते हैं, बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम करने वाले हैं बेटा जी मोशन अंडर ग्रेविटी को। किसको करने वाले हैं? मोशन अंडर ग्रेविटी को अभी हम समझने वाले हैं।
ये होता क्या है? देखो यार, सबसे पहली बात तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल आते हैं, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। काफ़ी अच्छे numerical board exam means school level पे, NEET लेवल पे बहुत अच्छे क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे जाते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। इसमें एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। एक तो फ्री फॉल है, और जो इक्वेशन हमने लिखी थी, कौन कौन सी इक्वेशन, कि v is equal to U plus में ए टी, ठीक है, और s is equal to U T plus में हाफ ए टी स्क्वायर, ठीक है, ये, और साथ में बेटा जी हमने लिखा था v square minus U square is equal to two A S. तो ये इक्वेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन इन इक्वेशन में कब हमें माइनस कंसीडर करना है, कब पॉजिटिव कंसीडर करना है, वो सारी चीज़ें इस टॉपिक के अंडर आती हैं बेटा जी, ठीक है। तो मोशन अंडर ग्रेविटी को समझते हैं सबसे पहले। जैसे कि हमने बोला कि चलो यार ये रहा अर्थ, ठीक है, यहाँ पे है भैया जी अर्थ, ओके, यहाँ पे है अर्थ। यहाँ से किसी बॉडी को रिलीज किया जाता है, यहाँ से किसी बॉडी को रिलीज किया जाता है, तो ये बॉडी कहाँ जाएगी भाई? ये बॉडी को जब यहाँ से छोड़ा जाएगा तो ये बॉडी नियर, मतलब थोड़ी हाइट पे जाके हम बात कर रहे हैं, ठीक है, थोड़ी हाइट पे जाके 10 फुट, 20 फुट, 50 फुट, 60 फुट ऐसे। तो ये बॉडी जब ऊपर से रिलीज करी जाती है तो कहाँ आएगी भाई? ये बॉडी नीचे की तरफ आ जाएगी बेटा जी, है ना। ये नीचे की तरफ क्यों आ रही है? क्योंकि यहाँ पे अर्थ जो है इसके ऊपर एक पुल लगा रहा है, अर्थ इसके ऊपर क्या लगा रहा है? एक पुल लगा रहा है। मीन्स आप बोलो कि फोर्स ऑफ ग्रेविटी की वजह से, फोर्स ऑफ ग्रेविटी की वजह से ये नीचे की तरफ आ रही है, ठीक है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी की वजह से ये नीचे की तरफ आ रही है बेटा जी। अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि एयर रेजिस्टेंस अगर ज़ीरो हो जाए, यहाँ पे एयर रेजिस्टेंस को अगर ज़ीरो हो जाए, एयर रेजिस्टेंस को अगर हम क्या कर दें बेटा, नेग्लेक्ट कर दें, क्या कर दें उसको, नेग्लेक्ट कर दें, तो जितनी भी बॉडी है नियर द अर्थ सरफेस जो ऊपर से रिलीज करी जा रही हैं वो एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन के साथ मूव करती हैं। उनके पास क्या होता है, एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन होता है बेटा जी, ये याद रखो। और उसकी वैल्यू हम किससे लिखते हैं, जी से लिखते हैं, और उसकी वैल्यू जो होगी वो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होने वाला है, ठीक है। तो जब हम ऊपर से किसी बॉडी को रिलीज कर रहे हैं तो वो नीचे की तरफ आती है, किस वजह से? अर्थ उसके ऊपर एक पुल लगाता है, अपनी तरफ खींचता, मींस फोर्स ऑफ ग्रेविटी। जब एयर रेजिस्टेंस को हम नेग्लेक्ट कर देते हैं तो सारी बॉडी नीचे की तरफ आ रही होती है विद कांस्टेंट एक्सेलरेशन। तो एक तरीके से इसको हम फ्री फॉल भी बोलते हैं बेटा जी। क्या बोलते हैं इसको हम? एक तरीके से फ्री फॉल भी बोलते हैं।
जब आप एयर रेजिस्टेंस को नेग्लेक्ट करते हो, ठीक है। समझ में आई इतनी बातें। अब इसको समझना है कि यार ये जो इक्वेशंस गिवन है हमारे पास, v is equal to u plus a t, s is equal to u t plus half a t square, और साथ में v square minus u square is equal to two s, ये जो इक्वेशंस दी हुई है इनको अब प्लस माइनस के हिसाब से किस तरीके से यूज करना है वो हम यहाँ पे समझ लेते हैं, ठीक है। अरे चलो कोई बात नहीं, ब्लैक स्क्रीन पे कर लेते हैं। सबसे पहले हम इसके लिए क्या करेंगे, जैसे कि हम यहाँ पे ओरिजिन मान रहे हैं, ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है, ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है। हमें दो डायरेक्शन के साथ डील करनी है। अगर हम ऊपर की तरफ बात करेंगे बेटा, अगर हम ऊपर की तरफ बात करेंगे, ठीक है, या फिर हम नीचे की तरफ बात करेंगे, या फिर हम कहाँ बात करें बेटा जी, नीचे की तरफ अगर बात करें, ठीक है, तो आपको क्या करना है, अगर आप ऊपर की तरफ डील कर रहे हो, मतलब चीज़ को ऊपर की तरफ फेंक रहे हो, ये ओरिजिन है, इससे ऊपर जो होगा उसको आप पॉजिटिव कंसीडर करोगे, यहां से कहीं पे भी नीचे फेंकोगे तो उसको नेगेटिव कंसीडर करोगे। सर ऐसे कैसे? मान लो आप किसी बिल्डिंग पे खड़े हो, आप वहां से खड़े होकर चीज को छोड़ रहे हो तो आप नेगेटिव में लिख रहे हो, तो ऊपर की तरफ फेंकोगे तो पॉजिटिव, नीचे की तरफ करोगे तो नेगेटिव बेटा जी, ठीक है। इसी तरीके से इसी तरीके से अगर मान लो इसको मैं ओरिजिन यहाँ पे लिख दूँ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसी तरीके से इस साइड वाली डायरेक्शन को हम पॉजिटिव लेंगे बेटा, और इस साइड वाली डायरेक्शन को हम नेगेटिव लेने वाले हैं, ठीक है। अब जैसे मान लो कि भाई कोई बॉडी है, मान लो कोई बॉडी है, जैसे कि टावर पे हैं आप, किसी एक टावर पे हैं, आपको बोल दिया गया, मतलब आप किसी हाइट पे हैं, ये बोलो अर्थ से आप किसी हाइट पे हैं, ठीक है। मान लो ये बिल्डिंग है, ये टावर है, ठीक है, बिल्डिंग या टावर कुछ भी आप लोग बना सकते हैं, ये है। यहाँ से बॉडी को ऊपर की तरफ फेंका जाता है, यहाँ से बॉडी को ऊपर की तरफ फेंका जाता है, तो बॉडी पहले ऊपर जाती है, फिर क्या आती है, नीचे की तरफ आ जाएगी। यस और नो, अभी हम आगे भी पढ़ेंगे इन चीज़ों को, ठीक है। ये नीचे की तरफ आ जाएगी। तो इन एक्चुअल इस बॉडी की जो डिस्प्लेसमेंट है वो यहाँ से हो रही है। कहाँ से हो रही है बेटा? यहाँ से वो डिस्प्लेसमेंट हो रही है। तो अब इससे नीचे नेगेटिव मानोगे, इससे ऊपर पॉजिटिव मानोगे, ठीक है। तो जब हम न्यूमेरिकल करेंगे तब ये चीजें और ज्यादा क्लियर आप लोगों को होने वाली है। अभी के लिए सिर्फ ये चीज समझनी थी, ये इक्वेशंस के अंदर पॉजिटिव नेगेटिव किस तरीके से कंसीडर करना वो तुम्हें बता दिया। जहां से तुम्हारा इनिशियल पॉइंट है, अगर उससे ऊपर बात कर रहे हो तो पॉजिटिव, नीचे बात कर रहे हो तो नेगेटिव, इससे इधर बात कर रहे हो means X axis positive X axis की तरफ तो वो पॉजिटिव, नेगेटिव तो नेगेटिव, ओके। इस तरीके से आप लोगों को ये चीजें करनी है। अब हमारे कोर्स के अंदर कुछ ग्राफ्स हैं बेटा, मतलब इस चैप्टर के अंदर Class 11th Physics के अंदर इस चैप्टर के अंदर कुछ ग्राफ्स हैं, तो वो ग्राफ्स हमें करने हैं, ठीक है। वो कुछ ग्राफ्स हैं जो हमें अभी करने हैं। जैसे कि सबसे पहले हमारे पास आता है पोजीशन टाइम ग्राफ, ठीक है। क्या आते हैं? पोजीशन टाइम ग्राफ आते हैं। सबसे पहले पोजीशन टाइम ग्राफ आते हैं। तो पोजीशन टाइम ग्राफ में भी तीन केस में आप लोगों को बता देता हूं, देखो ध्यान से, कि मान लो अगर कुछ ऐसा है, हाँ जी, अगर मान लो, अरे ये रब नहीं होता क्या, जस्ट अ मिनट, मान लो कि ये हमने एक एक्सिस बनाया इधर, ठीक है, इधर बना दिया दूसरा, ऐसे, ये हो गया हमारे पास पोजीशन मतलब एक्स, और इधर हो गया हमारे पास टाइम, ठीक है। हमें बनाना है पोजीशन टाइम ग्राफ। तो पोजीशन टाइम ग्राफ, और अगर मैं बोल दूं कि यहाँ पे जो कंडीशन है, अगर मैं बोल दूं कि यहाँ पे जो कंडीशन है वो रेस्ट की कंडीशन है, मींस ऑब्जेक्ट एट रेस्ट है, ऑब्जेक्ट एट रेस्ट है, तो क्या होगा? तो इसका मतलब है कि ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन है भाई साहब, ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन है वो बदलेगी नहीं, वो तो सेम रहेगी। टाइम बदलता रहेगा बट उसकी पोजीशन जो है, पोजीशन एक तरीके से फिक्स्ड है भैया, पोजीशन जो एक तरीके से फिक्स्ड है, टाइम के साथ उसकी पोजीशन नहीं बदल रही, ठीक है। तो ये रेस्ट का केस हो गया। यस और नो, फटाफट से एक बार बताइए जल्दी से सभी बच्चे, क्या ये केस समझ में आया या नहीं आया? तो कुछ भी पोजीशन हो सकती है, इनिशियल जो पोजीशन थी उसकी वो वहीं पे है, ठीक है। जैसे कि इधर पोजीशन है तो इसको आप एक्स नोट भी बोल सकते हो कि इनिशियल पोजीशन है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है। अगर मान लो दूसरा केस कुछ ऐसा हो कि वो अगर यूनिफॉर्म मोशन की बात कर ले, किसकी बात करें बेटा, यूनिफॉर्म मोशन की बात करें, ठीक है। तो यूनिफॉर्म मोशन का मतलब क्या है, equal distance in equal interval of time in a fixed direction. Means आप बोलो कि आपकी वेलोसिटी जो है वो कांस्टेंट है, मतलब equal distance in equal interval of time fix direction में कवर हो रहा है, तो इसका मतलब एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिलेगा आप लोगों को, ठीक है। कैसा ग्राफ मिलेगा बेटा, स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिलने वाला है, ठीक है। यस और नो। जैसे इधर है एक्स, इधर है आप लोगों के पास टी बेटा जी, और मान लो कुछ भी एक पोजीशन है उसकी जहां से वो स्टार्ट कर रहा है, कुछ भी एक पोजीशन है जहां से वो स्टार्ट कर रहा है, तो ग्राफ कुछ ऐसा आने वाला है, ठीक है। यहाँ से उसकी इनिशियल पोजीशन होगी और वो टाइम के साथ साथ जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा है तो इक्वल टाइम में इक्वल डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस कवर होता जा रहा है एक फिक्स डायरेक्शन में। तो यूनिफॉर्म मोशन के केस में ऐसा ग्राफ बनने वाला है, ठीक है। दूसरी बात, अगर मैं इस ग्राफ का स्लोप निकाल दूं, अगर मैं इस ग्राफ का स्लोप निकाल दूं, मान लो मैं स्लोप निकाल दूं, तो स्लोप क्या होगा भैया, एक्स बाई में टी। तो एक्स बाई में टी मुझे क्या देगा, वेलोसिटी देगा। एक्स बाई में टी मुझे क्या देगा बेटा जी, वेलोसिटी भी दे देगा। मतलब जो स्लोप है वो मुझे वेलोसिटी बता देगा। कोई डाउट अगर किसी को आ रहा है, कोई समस्या आ रही है, कोई परेशानी आ रही है, तो वो बता सकता है, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट जो आता है हमारे पास, इसी का ही केस है पोजीशन टाइम ग्राफ में ही, कि अगर मान लीजिए वो अगर यूनिफॉर्म मोशन की बात कर ले, थर्ड में अगर वो बात करे कि यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन हो रहा है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन हो रहा है, ठीक है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन हो रहा है। तो यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन में अगर मैं पोजीशन एंड टाइम के बीच का ग्राफ बनाना चाहता हूँ, मान लो इधर मैं एक्स लिख रहा हूँ, ठीक है, इधर मैं एक्स लिख रहा हूँ और इधर मैं टी लिख रहा हूँ, ठीक है, इधर मैं क्या लिख रहा हूँ, टी लिख रहा हूँ। मान लो इधर एक्स, इधर मेरे पास टी है बेटा जी, ठीक है, क्या है, टी है, ओके। तो आपको यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए तो पोजीशन की या डिस्प्लेसमेंट की या डिस्टेंस की इक्वेशन तो पता ही है, s is equal to U T plus में हाफ ए टी स्क्वायर है। मीन्स यहाँ पे आप बोलोगे कि s जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टी स्क्वायर के। ये s यही तो है जिसको हम x बोल रहे हैं, इसको ही तो x बोल रहे हैं। तो ग्राफ कैसा आएगा, पैराबोला। कैसा आएगा बेटा जी, पैराबोला आने वाला है। मींस कुछ ऐसा ग्राफ बनेगा, जैसे कि मान लो इसकी कुछ ना कुछ एक इनिशियल पोजीशन है, मान लो ये पहले यहीं पे है, जीरो से स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो ग्राफ कुछ ऐसा आने वाला है। यस और नो, फटाफट से एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ जल्दी से सभी बच्चे, बताओ यार फटाफट से। तो पैराबोला यहाँ पे आ जाएगा, क्लियर। यहाँ पे ये कौन है, ये एक्स नोट है, ये इसकी इनिशियल पोजीशन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए ग्राफ समझ में आ गया, ठीक है। और जब आपके पास यूनिफॉर्म मोशन था तो ग्राफ कैसा आने वाला है, अगर इनिशियल पोजीशन जीरो नहीं है, मतलब ओरिजिन से स्टार्ट ना होकर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है वो, और पोजीशन टाइम ग्राफ में ही अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट पे तो आप इस तरीके का बना सकते हैं। अब नेक्स्ट हम करने वाले हैं कौन सा ग्राफ बेटा जी, अब हम करने वाले हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अब हम करने वाले हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ। इसमें कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ना, इसमें छोटा ही है पढ़ने का, मीन्स कम कॉन्सेप्ट है, बिल्कुल सिंपल सा ही है। वेलोसिटी टाइम ग्राफ करते हैं आपके लिए, ठीक है। चलो यार, तो अगर मैं सबसे पहले बोलूँ किसका केस है हमारे पास, यूनिफॉर्म मोशन का केस है। यूनिफॉर्म मोशन का अगर केस होता है तो यूनिफॉर्म मोशन में आपको पता है कि जो v होता है वो कांस्टेंट रहता है, v जो होता है वो कांस्टेंट रहता है। इसका मतलब कि अगर मैं यहाँ पे ग्राफ बनाऊं, अगर मैं यहाँ पे ग्राफ बनाऊं दोनों के बीच में, इसके बीच में अगर मैं यहाँ पे वेलोसिटी रखूं, ठीक है, और यहाँ पे अगर मैं टाइम रखूं, ठीक है बेटा, अगर मैं यहाँ पे टाइम रखूं तो ग्राफ कैसा आने वाला है बेटा, ग्राफ कैसे आने वाला है, ग्राफ आने वाला बेटा ऐसा। समझ में आया, यस और नो? क्योंकि वेलोसिटी यार चेंज ही नहीं हो रही है, यूनिफॉर्म मोशन है तो यूनिफॉर्म मोशन है तो इसका मतलब क्या है, यूनिफॉर्म मोशन है तो इसका मतलब है वेलोसिटी तो कांस्टेंट है। अगर मान लो यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड है, दूसरा केस अगर माने कि यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड है बेटा, ठीक है, एक्सेलरेटेड अगर है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन है। यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन का मतलब समझते हो ना क्या होता है? इक्वल चेंज इन, मतलब जो वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, चेंज इन वेलोसिटी जो होता है वो इक्वल होता है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, है ना। चेंज इन वेलोसिटी जो होता है वो इक्वल होता है in equal interval of time, means एक तरीके से आप बोलो कि ए कांस्टेंट है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे अगर मैं इनके बीच में ग्राफ बनाऊं we and T के बीच में, किसके बीच में भाई, we and T के बीच में, तो graph is just like this. यहाँ पे अगर मैं क्या बोल रहा हूँ, वेलोसिटी, है ना, यहाँ पे अगर मैं वेलोसिटी बोल रहा हूँ, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन की बात करूंगा तो यहाँ पे टाइम होगा। यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन का मतलब है कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, मीन्स जो वेलोसिटी में चेंज आ रहा है वो इक्वल अमाउंट से आ रहा है in equal interval of time, ठीक है। तो graph is just like this, ऐसे ग्राफ आने वाला है, ठीक है बेटा। जल्दी से बताइए, कुछ ना कुछ एक इनिशियल वेलोसिटी होगी और उसके हिसाब से ये चलता रहेगा। अगर मैं इस एरिया, इसके नीचे का अगर एरिया निकालता हूं तो मुझे क्या मिल जाएगा बेटा, मुझे v इंटू में t क्या होता है, जैसे आपको पता है v क्या होता है, x बाई में t होता है। अगर मैं v इंटू में t कर दूंगा तो मुझे डिस्प्लेसमेंट भी मिल जाएगी, ठीक है। तो ये कुछ ग्राफ्स हैं जो आप लोगों को पता होने चाहिए बेटा जी। यस और नो। अगर आप इस ग्राफ का स्लोप निकालेंगे तो आपको एक्सेलरेशन मिल जाएगा। अगर आप इस ग्राफ का स्लोप निकालोगे तो स्लोप क्या होता है, ये एक्सिस अपॉन दिस, तो आपके पास क्या आएगा, एक्सेलरेशन भी आ जाएगा बेटा, ठीक है। ओके, यस और नो फटाफट से बताइए, ठीक है। चलिए, तो कोई डाउट है तो बता सकते हो कमेंट सेक्शन में, अगर नहीं है तो भाई फिर हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, चलते हैं। तो ये हो गया हमारा chapter finish, motion in a straight line. अब हम करेंगे बेटा इसके बढ़िया बढ़िया न्यूमेरिकल कल, और बहुत अच्छे न्यूमेरिकल मैं आपको करवाने वाला हूँ बेटा। कम न्यूमेरिकल करेंगे बट धांसू न्यूमेरिकल करेंगे जो अच्छे लेवल के होंगे, ठीक है। चलिए इसी के साथ फिर करते हैं इस वीडियो सेशन को यहीं पे समाप्त, एंड मिलते हैं जल्दी से नए सेशन में। सो वो है, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।